नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं amish devgan और इस समय रात को नौ बज चुके हैं और आप देख रहे हैं cnbc awaaz। कल आएंगे चुनाव के नतीजे, लेकिन आज बड़ी बहस होगी। प्रधानमंत्री मोदी ने कांग्रेस और समूचे विपक्षी दलों की मंशा पर कुछ गंभीर सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा है कि हम बटेंगे तो बांटने वाले महफिल सजाएंगे। इस बीच संघ प्रमुख मोहन भागवत यानी संघ आरएसएस सुप्रीमो मोहन भागवत ने कहा है कि भारत एक हिंदू राष्ट्र है और हमें एकजुट होना है। इससे पहले उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा था कि अगर हम बटेंगे तो कटेंगे और एक रहेंगे तो नेक रहेंगे, ये योगी ने कहा था। जिसके बाद ओवैसी कह रहे हैं कि भारत के लोगों को नरेंद्र मोदी और मोहन भागवत से गंभीर खतरा है। तो कांग्रेस पार्टी भी, samajwadi party भी, राष्ट्रीय जनता दल भी bjp पर और आरएसएस पर गंभीर सवाल उठा रही है। लेकिन बड़ा सवाल है, क्या विपक्ष समाज को बांटने वाली सियासत कर रहा है और bjp एक्शन का रिएक्शन कर रही है? और आज इसी मुद्दे पर एक जोरदार पॉलिटिकल टक्कर होगी। cnbc awaaz पे आज का कार्यक्रम जरूर देखिए।
भारत में भारत के लिए जिम्मेवार समाज कौन सा है? वो हिंदू समाज है।
हिंदुओं को खतरा है। अबे चीन कब्जा करके बैठा है।
विपक्षी की जाति वाली सियासत पर bjp और आरएसएस ने जोरदार प्रहार शुरू कर दिया है। प्रधानमंत्री मोदी से लेकर आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत और cm yogi तक हर कोई एकजुट रहने की अपील कर रहा है।
कांग्रेस जानती है कि उसका वोट बैंक तो एक रहेगा, लेकिन बाकी लोग आसानी से बढ़ जाएंगे, टुकड़े हो जाएंगे। कांग्रेस और उसके साथियों का एक ही मिशन है, समाज को बांटो और सत्ता पर कब्जा करो। हमें याद रखना है, अगर हम बटेंगे तो बांटने वाले महफिल सजाएंगे।
अपने पवित्र हिंदू धर्म, हिंदू संस्कृति, हिंदू समाज का संरक्षण कर हिंदू राष्ट्र की सर्वांगीण उन्नति करने वाला समाज। समाज की शक्ति उसके संगठन में है। समाज संगठित करना है नहीं, केवल भीड़ इकट्ठा करना नहीं।
बटेंगे तो कटेंगे। आप देख रहे हैं ना, बांग्लादेश में देख रहे हो ना, तो वो गलतियां यहां नहीं होनी चाहिए।
लेकिन दूसरी तरफ विपक्ष भी अब इस मुद्दे पर सियासी दो दो हाथ को तैयार है।
एक खतरा भारत के मुसलमानों को, हिंदुओं को, दलितों को, आदिवासियों को, वो किससे है? नरेंद्र मोदी और मोहन भागवत से खतरा है। मोहन भागवत, आप भी चीन से डरते हैं क्या? मोदी ने हिंदुओं को तकलीफ दी, मोदी ने मुसलमानों को तकलीफ दी, मोदी ने दलितों को, आदिवासियों को, ओबीसी को तकलीफ दी।
ओवैसी के डीएनए में ही भारत के लिए खतरा है। मोहन भागवत जी ने जो बात कहा वो 200% सही कहा कि हिंदुओं को अब समय आ गया है एकजुट होने का। ये rahul gandhi के दूसरे भाई बन गए हैं ओवैसी।
जो आदमी कपड़ों के आधार पे, भाषा के आधार पे, खान पान के आधार पे लोगों को बांटता हो, उसकी पूरी राजनीति लोगों को और समाज को बांटने और विवाद पैदा करने में हो।
कांग्रेस का मूल प्लानिंग का हिस्सा ये है कि मुसलमानों को वोट बैंक बना के रखो और हिंदुओं को विभाजित करो।
लेकिन सवाल है कि बार-बार चुनाव के बीच जाति वाली जनगणना से लेकर अगड़ों और पिछड़ों का मुद्दा किस सोच की तरफ इशारा कर रहा है? और बात सिर्फ इतनी ही नहीं है, लोकसभा चुनाव के दौरान samajwadi party की एक नेता खुलेआम वोट जिहाद की अपील कर चुकी हैं। तो क्या वाकई जो मुद्दा bjp उठा रही है उसमें दम है? आज इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस, बंटवारे की सियासी महफिल।
तो वक्त है सुप्रसिद्ध विश्लेषण का, ये नजर डालते हैं बांटने वाली सियासत का तथ्यात्मक विश्लेषण। मैं आपको आज एक आंकड़ा देता हूं। लोकसभा चुनाव 2024, हिंदू अपर कास्ट वोट 14% के करीब कांग्रेस को क्या 53%, यानी इसका majority BJP. Hindu upper caste OBC majority BJP के पास करीब करीब 39-40%, कांग्रेस के पास 20%, उसका आधा। हिंदू लोअर ओबीसी 18% कांग्रेस के पास, 50% bjp के पक्के में गया। दलित हिंदू 19% कांग्रेस के पास, कांग्रेस के पास। और यह आंकड़ा तब है जब एक झूठा नैरेटिव बिल्ड किया गया इस देश के अंदर कि आरक्षण समाप्त हो रहा है, भारतीय संविधान बदला जा रहा है, और bjp के खाते में उसके बावजूद इकतीस, इकतीस परसेंट वोट गया। आदिवासी हिंदू 23% के करीब कांग्रेस के पास गया, 48% के पास bjp के पास गया। यह तब आया वोट जब नैरेटिव एक तरह से चलाया गया कि आरक्षण समाप्त होगा, भारतीय संविधान बदला जाएगा, जिसमें से कुछ नहीं होना था, सबको पता था। दूसरी तरफ कांग्रेस और bjp के अंदर अगर हम मुसलमान वोट को देखें एकमुश्त, तो 38% कांग्रेस के खेमे में गया है, 8% bjp के खेमे में आया है। ईसाई 25% कांग्रेस, 14% के करीब bjp, सिखों का वोट 30% कांग्रेस, 10% भारतीय जनता पार्टी, क्योंकि मूलतः पंजाब के अंदर bjp का उतना स्ट्रांग वोट नहीं है, तो ये नंबर इसलिए ऐसा दिख रहा है। लेकिन देश भर में हम देखें तो प्रदर्शन ठीक है bjp का। लेकिन, लेकिन फैक्ट यह है कि मुसलमान वोट लगभग लगभग एक मुश्त एक तरफ पड़ा है कांग्रेस पार्टी को, इसमें कोई दोहराई नहीं है। अब विपक्ष का गेम प्लान क्या है? जाति वाली जनगणना कराकर आरक्षण के नाम पर भड़काना और एक झूठा प्रोपेगेंडा चलाना कि आरक्षण समाप्त हो रहा है, जबकि rahul gandhi ने खुद अब विदेश में बयान दिया है और उस पर सफाई देनी पड़ी है कांग्रेस को और इंडिया अलायंस को। पिछड़ों को पीड़ित बताओ, और दलित महादलितों को हिंदुओं से अलग दिखाओ। ओवैसी की यही लाइन है कि दलित महादलित जो है उनका अलायंस मुसलमान के साथ हो, और यही लाइन तेजस्वी यादव की है, यही लाइन यूपी में है सपा की, और यही लाइन लगभग लगभग कांग्रेस भी गाय बगाए फॉलो करती है। लेकिन बड़ा सवाल यह है, क्या विपक्ष हिंदू वोट बैंक में सेंध लगाने के लिए सारे दाव पेच आजमा रहा है और उसको लाभ भी मिल रहा है? मेरा बड़ा सवाल यह है, और उसको लाभ मिल, मिल रहा है। आज इस बड़े प्रश्न के साथ इस चर्चा को मैं आगे बढ़ाऊंगा। मेरे साथ प्रेम शुक्ला हैं इस चर्चा के अंदर, मेरे साथ वारिस पठान है, मेरे साथ आनंद दुबे हैं, विवेक श्रीवास्तव हैं। विवेक श्रीवास्तव से इसकी शुरुआत आप ही से कर लेते हैं, 40 सेकंड का वक्त है आपके पास। विवेक जी, क्या आपको लगता है कि जो हिंदू वोट बैंक है उसमें विपक्ष जो सेंध लगाना चाहता है वो सेंध लग रही है? दलित महादलित ओबीसी के रूप में आप जो लगाना चाहते हो वो लग रही है सेंध?
नहीं, बात सेंध की नहीं है भाई, भाई बात है कि सारी पार्टियां अपने अपने तरीके से चाहती हैं कि लोग उनसे जुड़ें, वोट दें, सरकारें उनकी बने, तो सबका राइट है। मोहन भागवत जी डरे हुए हैं, नरेंद्र मोदी घबराए हुए हैं। जिस दिन से news18 पे exit poll आपने किया है हरियाणा को लेकर के, कश्मीर को लेकर के, amish devgan जी, मैं दक्षिण भारत की यात्रा पे था, तेलंगाना घूमता हुआ आज बेंगलोर में हूँ, कर्नाटक में। यहाँ कांग्रेस इंडिया अलायंस के लोगों में एक यूफोरिया का माहौल है और कहीं ना कहीं अब इनको रियलाइज हो रहा है। मैं आपसे सीधी सवाल पूछना चाहता हूं, आज माननीय मोहन भागवत जी ने हिंदू कंसोलिडेशन की बात कही, कोई उनसे पूछे विनेश फोगाट हिंदू है कि नहीं है, वो लड़कियां जो लड़ रही थी जंतर मंतर पे वो हिंदू थी या नहीं थी, आप वहां क्यों नहीं पहुंचे?
जी
पैंसठ हजार महिला उत्पीड़न के केस उत्तर प्रदेश में आते हैं, हिंदुओं के आते हैं कि नहीं आते हैं?
विवेक, विवेक मेरा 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 प्रश्न यह है, मेरा मेरा प्रश्न यह है, देखिए मैं एक आंकड़ों के तहत बात कर रहा हूं।
तो आ, जी। जी।
मैंने 2024 का पूरा विश्लेषण निकाला और मैं आंकड़ों के बगैर बात नहीं करता।
जी।
मुसलमान वोट कांग्रेस को 38%, कांग्रेस उसके अलायंस को, bjp को 8%।
जी। जी।
अगर अगर हम दूसरी तरफ देखें तो दलित और आदिवासियों का अधिकतर वोट bjp के खेमे में जा रहा है, लेकिन ये ये वोट तब पड़ा जब एक नैरेटिव बिल्ड करने का प्रयास हुआ कि आरक्षण समाप्त करने वाली है bjp, जो कि गलत था, फेक था, झूठा था।
जी। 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 जी।
उसके बाद संविधान बदलने वाला है, इसको लेकर भी ये ये, ये भी bjp के लिए काउंटर प्रोडक्टिव साबित हुआ।
नहीं, ये नहीं, नहीं, आपके
मेरा प्रश्न यह है कि ओवैसी दलित और मुसलमान को एक मुश्त गिनते हैं, ऐसे ही हमने यूपी में सपा को देखा है, बिहार में आरजेडी को देखा है, कांग्रेस भी इसी लाइन पे ऑपरेट करती है।
हम्म हम्म जी जी देखिए, मेरा बड़ा क्लियर है, आपके डेटा से मैं एग्री करता हूं। अगर आपने डेटा दिया है तो वो बिल्कुल जेन्युइन है, उसके ऊपर कोई क्वेश्चन मार्क नहीं। लेकिन दूसरी बात है, वोट शिफ्ट करेगा क्योंकि हिंदू खतरे में है, ये नैरेटिव समाप्त हो चुका है। इकोनॉमिक डिजास्टर्स हैं, महंगाई बढ़ चुकी है, पढ़ाई महंगी है, health care out of the reach है, ये चीज कॉन्ट्रैक्चुअल वर्कर्स का एक बोलबाला हो चुका है।
ठीक है, नहीं देखिए देखिए ये ये health health care health care health care आज से दस साल पहले का सस्ता था, महंगाई के पहले दस साल पहले सस्ती थी, महंगाई के सस्त, बच्चों की पढ़ाई के दस साल पहले सस्ती थी।
तो, तो इसको ऐसा मत समझिए कि सिर्फ जाति के आधार पर हमने सेंध मारी है, हमने सेंध मारी है इकोनॉमिक्स के आधार पर।
ये I I think this narrative, ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट जब हम रोटी कपड़ा और मकान मनोज कुमार की फिल्म तब आई थी जब हम हम जानते हैं क्या हालात थे, तो मुझे लगता नहीं है कि उसकी हम बात करेंगे। मेरे साथ प्रेम शुक्ला है।
हाँ, नहीं नहीं नहीं, इसको विषय करने से कुछ होने वाला नहीं है सर।
प्रेम शुक्ला, सीधी सी बात है, मोहन भागवत जी को, प्रधानमंत्री मोदी को विपक्ष कह रहा है ये अब खतरा हो रहा है कि उनका वोट बैंक छिटक रहा है, इसलिए मोहन भागवत ने ये स्टेटमेंट दी कि हिंदू समाज का संरक्षण करें, समाज की शक्ति उसके संगठन में है।
हाँ,
प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि आ, कि हमें याद रखना होगा, अगर हम बटेंगे तो बांटने वाले महफिल सजाएंगे। सपा, कांग्रेस और साथ ही
नहीं, वो संरक्षण कब होगा
देखिए अम, अम,
साथ ओवैसी, साथ ही साथ आरजेडी, तमाम लोग एक लाइन में कह रहे हैं कि वोट खिसक रहा है भारतीय जनता पार्टी का, इसलिए यह दरकार है।
amish devgan जी, वो संरक्षण कब होगा? नहीं, बिल्कुल खिसकेगा,
एक सेकेंड you में
बिल्कुल
अमीश
आपका आपका नाम
खिसकेगा,
अमीश भाई
प्रेम शुक्ला नहीं है, विवेक जी, विवेक जी या तो आप ही
बिल्कुल खिसकेगा
अमीश भाई अब अमीश अमीश भाई,
कार्यक्रम में बोल लें। प्रेम जी, प्रेम शुक्ला जी,
जी।
हिंदुओं को एकजुट करने का संकल्प राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के आद्य सरसंघ चालक संस्थापक पूजनीय केशव बलिराम हेडगेवार जी ने विजयादशमी 1925 को ही लिया था। और उसका वो जो उस समय जो चिंतन उनका था वो सही था, क्योंकि उसके ठीक 22 वर्ष बाद इस देश को धर्म के आधार पर, मजहब के आधार पर बांटने का कुकर्म हुआ कि नहीं हुआ, यह सत्य है कि नहीं है, और 10 लाख हिंदुओं का नरसंहार हुआ कि नहीं हुआ, यह सत्य है कि नहीं है, हजारों हिंदू महिलाओं पर जो है बलात्कार किया गया, यह सत्य है कि नहीं है, हजारों हिंदू महिलाओं को कुएं में कूदकर जौहर करके अपने प्राण अपनी अस्मत की रक्षा के लिए गंवाने पड़े, ये सत्य है कि नहीं है।
उसमें आप सम्मिलित थे कि नहीं थे? उसमें आप सम्मिलित थे कि नहीं थे?
और एक कौम जो है वो बांग्लादेश से लेकर फिलिस्तीन तक, लेबनान तक, वो कौम के नाम पर एक हो जाए तो सेकुलरिज्म है। वो हिजबुल्लाह जो एक आतंकी संगठन था, है, जिसको 24 देशों ने, गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल ने भी हिजबुल्लाह को आतंकी संगठन का, मैं अकेले जो है सिर्फ यूरोपियन यूनियन की बात नहीं कर रहा हूं, कनाडा की बात नहीं कर रहा हूं, यूके की बात नहीं कर रहा हूं, बल्कि गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल जिसके मेंबर यूनाइटेड अरब अमीरेट्स हैं, सऊदी अरेबिया है, वो भी जिसको आतंकवादी संगठन मानता है, उस आतंकवादी संगठन के समर्थन में नारे लगाए जाएं तो यह सेकुलरिज्म है। हमास के समर्थन में केरल में प्रदर्शन हो तो यह सेकुलरिज्म है। हिंदू एक हो जाओ की बात करते ही तमाम लोगों को मिर्ची क्यों लग जाती भाई?
नहीं,
हिंदुओं को एक होने से क्या पीड़ा है?
ठीक है, आपने you made your point. Waris Pathan, Waris Pathan, अगर हिंदू एक हो रहा है तो इसमें पीड़ा क्या है? पवन खेड़ा हो, Asaduddin Owaisi हो, ये तमाम लोग बयान दे रहे हैं, खतरा भारत के मुसलमानों को, हिंदुओं को, दलितों को, आदिवासियों को किससे है? वो नरेंद्र मोदी और मोहन भागवत, उनके लिए खतरा है। अच्छा, आदिवासी और दलितों को तो आप हिंदू ही नहीं मानते, क्यों वारिस पठान?
देखिए अमीश भाई, कल मोहन भागवत ने कहा कि हिंदू राष्ट्र में खतरा हो रहा है, तो मुझे तो पता नहीं चला कि अपना भारत देश हिंदू राष्ट्र कब बन गया। आपको कब मालूम पड़ा? क्या मोदी जी ने डिक्लेयर किया? क्या पार्लियामेंट में कोई कानून पास हुआ? क्या कोई ऐसा कायदा बन गया है कि हिंदू राष्ट्र बन गया हमारा भारत देश? तो मैं बताना चाह रहा हूँ, इसी तरह से भ्रम फैला जाता है, झूठ फैलाया जाता है, नफरत फैलाई जाती है। बात नंबर दो, दस साल हो गए प्रधानमंत्री मोदी प्रधानमंत्री है देश के, Amit Shah home minister, Rajnath Singh minister, उनके बड़े बड़े दिग्गज हिंदू नेता है, योगी जी है, हेमंत विश्व शर्मा है, देवेंद्र फडणवीस जी है। अगर इतने सारे दिग्गज नेताओं के होते हुए भी अगर हिंदू खतरे में है तो ये सबको रिजाइन दे देना चाहिए, घर चले जाने दे, जाओ हम आपको प्रोटेक्शन नहीं दे सकते। बात नंबर तीन, हिंदू कैसे खतरे में है देश में? आज जबकि अस्सी फीसद आबादी हिंदुओं की है, प्रधानमंत्री Hindu, defence minister Hindu, military के टॉप ब्रास में हिंदू, ब्यूरोक्रेसी के अंदर हिंदू, टोटल आप जैसे एंकर जो है बड़े बड़े चैनलों के वो तमाम हिंदू है, तो फिर हिंदू खतरे में कैसा? खतरे में कौन है मैं बताता हूं आपको। इस देश में मोदी और आरएसएस की वजह से खतरे के अंदर देश में मुसलमान, दलित भाई, क्रिश्चियन, सिख, ईसाई है, और सबसे ज्यादा खतरा मुसलमानों को है।
नहीं नहीं, एक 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 सेकंड, एक सेकंड, आप आप बार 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 दलित महादलित दलित, ए, एक second, Waris Waris, here my question, आप दलित महादलित को हिंदुओं से अलग क्यों करते हैं?
आज एक मुसलमान, दस सेकंड, दस सेकंड, दस सेकंड,
ये भी तो हिंदू ही है। दलित महादलित हिंदू नहीं है क्या?
कौन अलग कर रहा है? सुनिए, अरे भाई साहब सुनिए सुनिए सुनिए, खतरे में कौन है सबसे ज्यादा? मैं आज बता रहा हूं, सबसे पिछड़ा हुआ वर्ग दलित और मुसलमान हो गए ना।
मैं प्रश्न आपसे पूछ रहा हूं, दलित महादलित क्या हिंदू नहीं है? क्या इस देश का ओबीसी हिंदू नहीं है?
प्रश्न का जवाब तो मैं दे रहा हूं। अरे तो उनने उनको नहीं नहीं, दलितों ने जहां पर वोट नहीं दिया bjp को, सुनिए,
पश्चिम आ, मैं पूछ रहा हूं, बंगाल के अंदर, बंगाल के अंदर, बंगाल के अंदर जो हिंदुओं का नरसंहार हुआ, क्या उसमें दलित महादलित नहीं थे? जो पाकिस्तान में नरसंहार हुआ उसमें दलित महादलित और ओबीसी नहीं थे क्या?
ये तो बी, bjp का बांट रही है ना, bjp का वही तो टारगेट है कि ये जो वर्ग है सबको पीछे।
जब 2014 से पहले बम फटते थे तो पूछ के फटते थे कि उसके अंदर दलित मर रहे हैं, महादलित मर रहे हैं, ओबीसी मर रहे हैं, ब्राह्मण मर रहे हैं, जाटव मर रहे हैं या गुजर मर रहे हैं।
नहीं नहीं, सुनिए सुनिए सुनिए, अरे अमीश भाई सुनिए, आप सुनने की क्षमता रखिए। खतरे में कौन है? अरे क्यों खतरे में, मैं बता रहा हूं क्यों हमारा दलित भाई खतरे में, क्यों मुसलमान खतरे में, क्योंकि आप देखो देश के अंदर क्या हो रहा है। सबसे ज्यादा जो नफरत और सबसे ज्यादा जो अत्याचार हो रहा है तो इन्हीं पर हो रहा है ना। आप देखिए मुसलमानों की हालत क्या कर दी। आज एक दाढ़ी वाला टोपी वाला चाचा अगर है तो ट्रेन में जाने को डरता है कि अगर मैं जाऊंगा तो मुझे जबरन जेएसआर का नारा लगवाना पड़ेगा, नहीं बोलूंगा मॉब लिंचिंग करके मार डालेंगे मुझे।
Okay okay okay, Prem Shukla, Prem Shukla, Prem Shukla respond to Waris Pathan, then प्रोफेसर Ragi and Anand Dubey.
एक गाय के सिर्फ गोश्त की शक की बुनियाद तो मुझे मार डाला जाएगा। तीस सेकंड में अपनी बात कंप्लीट कर रहा हूं, अपनी बात कंप्लीट कर रहा हूं।
Okay
सर नफरत क्या है बता रहा हूं मैं अमीश भाई। लातूर का महाराष्ट्र के अंदर चुनाव आने वाला है, अभी उसके पहले क्या हो गया, एक परिवार मुसलमान का जा रहा था, बाजू में से एक हिंदू भाई की गाड़ी गई, थोड़ा सा क्रैश लगा, स्क्रैच लगा, ये इसने देखा ये मुसलमान भाई ये गालियां देना शुरू कर दिया फैमिली को। इतना ही नहीं, दस किलोमीटर तक पीछा किया उनका, उनको उड़ा दिया। हुआ ये कि एक महिला और उसका एक बेटा मर गया जगह के ऊपर, उनकी जान चले गई।
नहीं, गलत है वो रोड रेज है, वो वो गलत है, गलत है, वो रोड रेज किसी के साथ भी हो सकती है, इसको धार्मिक एंगल ना दे।
ये होता है नफरत। अब कौन खतरे में? मुसलमान खतरे में। रास्ते में चलना खतरा, खाना खाना खतरा, मस्जिद पे खतरा, ऑर्फनेज पे खतरा, वक्फ बिल ला के मुसलमानों की जमीन छीन लो खतरा।
ओके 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 ओके, वो रोड रेज है और कानून को अपने हिसाब से कार्रवाई करनी चाहिए।
तो कौन खतरे में है?
साफ गोई से बात है, इसके अंदर कोई बात नहीं, किसी के परमात्मा पर कोई टिप्पणी ना करे, वो भी मैं बहुत साफ गोई से बात बोलता हूं।
कौन खतरे में है बताओ, जवाब दो इस बात का।
सबका अपना अपना ईस्ट है, उन उन सबका सम्मान करना चाहिए। लेकिन मैं रुख करता हूं प्रेम शुक्ला आपका, आपने मौजूदा भारत के अंदर मुसलमान को अनसेफ कर दिया है, ओवैसी इसको लेकर बहुत चिंतित है और कांग्रेस का भी ये चिंतन है, rahul gandhi तो खुद कह चुके हैं।
देखिए नफरत, देखिए नफरत का भाव यह है कि 12 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे को, 12 मार्च उन्नीस सौ, नफरत का, नफरत का भाव यह है अमीश भाई कि 12 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे को सैकड़ों हिंदुओं को बम कांड करके इस्लामी आतंकवादी मार देते हैं और उनकी हत्या का जो षड्यंत्रकारी है याकूब मेमन, उसकी शव यात्रा में अल्लाह अकबर के नारे लगाने वाले वो राजनीतिक दलों के लोग होते हैं और उनको बिल्कुल बेशर्मी के साथ उसका समर्थन करते हैं।
rahul gandhi तो प्यार बांट रहे हैं, कांग्रेस कह रही है rahul gandhi तो प्यार बांट रहे हैं और आप नफरत बांट रहे हैं।
नफरत ये होती है कि अफजल गुरु के लिए अफजल हम शर्मिंदा है, तेरे कातिल जिंदा है का नारा लगता है। नफरत यह है कि सिद्धिविनायक मंदिर टारगेट होता है। नफरत यह है कि रघुनाथ मंदिर पर हमला होता है। नफरत यह है कि अक्षरधाम मंदिर को निशाना बनाया जाता है। नफरत यह है कि श्रमजीवी एक्सप्रेस में बम फोड़ा जाता है। नफरत यह है कि मुंबई की ट्रेन में फर्स्ट क्लास कंपार्टमेंट देख के किसमें हिंदू ज्यादा चलते हैं, बम फोड़ा जाता है। नफरत यह है कि लगातार जो है हत्याएं की जाती है। और अभी परसों की बात है, एक गरबा खेलने जा रही हिंदी युवती को एक कौम विशेष के लोग रोककर बलात्कार करते हैं। ये नफरत का भाव है। नफरत का भाव यह है कि अगर कोई हिंदू टीका लगाकर चल रहा हो तो उसकी हत्या करने का प्रयास किया जाता है। अगर किसी हिंदू के पीछे मुस्लिम लड़की जा रही हो तो एमआईएम के गुंडे हैदराबाद में उस पर हमला करते हैं।
आपने हिपोक्रेसी एक्सपोज कर दो।
ये नफरत का भाव है और ये नफरत जो है
अच्छा अच्छा
वारिस पठान, वारिस पठान, ठीक है, लेकिन जो लॉ एंड ऑर्डर की
कूट कूट कर भरा हुआ है और हर दिन भरा जाता है नफरत।
सुनिए, अभी
बात है उसको हम लॉ
ये नफरत
इन्होंने बॉम्ब ब्लास्ट की नाम
ऑर्डर लॉ एंड ऑर्डर के साथ
का भाव है कि अलीगढ़ मुस्लिम
लिया अमीश भाई,
जोड़े शुक्ला जी तो बेहतर होगा।
विश्वविद्यालय में दलितों का अधिकार छीन लिया जाता
ओके, वारिस पठान, वारिस पठान,
अमीश भाई, अमीश भाई सुनिए सुनिए, शुक्ला जी दस सेकंड, शुक्ला जी आपकी बात सुना जरा, सुनने में बोलने बोलने दो ना, आपको जवाब तो देने दो।
है। नफरत का यह भाव है कि जामिया इस्लामिया से दलितों का अधिकार छीन लिया जाता है। नफरत का यह भाव है कि तमाम मुस्लिम अल्पसंख्यक जो संस्थाओं से
शुक्ला जी दस सेकंड में रुक जाओ ना, दस सेकंड अपने जवाब देने तो जवाब दे रहा हूं।
ठीक है Shukla ji, you made your
सुनिए
दलितों का,
point.
अमीश भाई, अमीश भाई
अनुसूचित जातियों का, जनजातियों का
Waris, Waris,
सुनिए, अभी शुक्ला जी ने बात किया शुक्ला जी ने बात किया बॉम्ब ब्लास्ट की, मुंबई में बॉम्ब ब्लास्ट हुआ, बॉम्ब ब्लास्ट कहीं भी हो, हर आतंकवादी आतंकवादी गतिविधियों का हमने हमेशा से कंडेमनेशन किया है।
अधिकार छीन लिया जाता है।
वो जो आरोपी पकड़े थे ना, उसके अंदर वकील कौन था मैं आपको बताता हूँ। ये bjp के जो सांसद रह चुके राम जेठमलानी केस लड़ रहे थे उनका, शांति भूषण ने केस लड़ा उनका, कपिल सिब्बल ने केस लड़ा उनका, नितिन प्रधान ने केस लड़ा, बड़े बड़े हिंदुओं के जो वकील थे वो तो केस लड़ रहे थे। बहरहाल वो तो एडवोकेट है, उनके पास फर्ज है कि कोई भी एक्यूज आया तो उनको लड़ना उसका फर्ज हो गया। अब बात नंबर दो, आप बोलते ना नफरत क्या है, नफरत मैं आपको दिखाता हूँ शुक्ला जी। नफरत हुआ है जब इलेक्शन के पहले आप अपने नफरतियों को छोड़ देते हो और बोलते हो जाओ इस्लाम के खिलाफ अनाप शनाप बकवास करो, हुजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करो, मुसलमानों के दिलों को ठेस पहुंचाओ, पोलराइज करो, ध्रुवीकरण की राजनीति करो, हम बैठे हैं सरकार के अंदर, हम बैठे सत्ता में, तुम्हारा बाल भी बाका नहीं हो जाएगा। नफरत वो होता है जब शिंदे साहब महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर होकर बैठते हैं और नरसिंह बैठा रहता रामगिरी, उसको बोलते हैं इसके रामगिरी के बाल को भी कोई हाथ नहीं लगा सकता। मैं देखता हूं क्या वो रामगिरी जिसने हमारे हुजूर की शान में गुस्ताखी की, उसको बोलते हैं नफरत। नफरत वो होती है जो तुम्हारा छोटा चिंटू नफरती राने आता है, बड़ी सभा में बोलता है कि मुसलमानों को मस्जिद में घुसूंगा, चुन चुन के मुसलमानों को मार डालूंगा। नफरत ये होती है उसके खिलाफ एफआईआर होता है, उसको अरेस्ट नहीं किया जाता है। नफरत वो होती है जब नरसिंहानंद जैसे लोग, नरसिंहानंद जैसे लोग हमारे हुजूर के शान में इतने अनाप शनाप बकवास करते हैं जिससे मुसलमानों का, पूरे भारत ये नहीं विश्व के मुसलमानों के दिलों को ठेस पहुंचती है, उस पर एफआईआर होता है, डिटेन करते हैं, उस पर ना यूएपीए लगता है ना उसके ऊपर एनएसए लगता है।
पे बोला है,
नफरत ये होती है, नफरत ये होती है जब आप वक्फ का बिल डाल के साबित करना चाहते हो कि मुसलमानों की जो जमीन है उसको हड़प कर लेंगे, मुसलमानों के यतीमखानों को, कब्रिस्तानों को, मस्जिदों को हम हड़प कर लेंगे।
ठीक है, एक एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, ठीक है, you made your point, you made your point, you may, आपने अब लंबा बोला वारिस पठान, यू आपने लंबा बोला, प्रेम शुक्ला, प्रेम शुक्ला 40 सेकंड में जवाब, देन प्रोफेसर आगी।
ये नफरत होती है। नफरत ये होती है जब आप बोलते हो कि देश हिंदू राष्ट्र बन गया है। नफरत इसको बोलते हैं जब आप फैला के लोगों को डराने की कोशिश करते हो, इसको बोलते हैं नफरत।
जी जी जी। नफरत ये होती है कि भाग्य लक्ष्मी को जो है गालियां देता है अकबरुद्दीन ओवैसी नामक जो है सांप्रदायिक व्यक्ति।
ये नफरत
नफरत ये होती है कि असदुद्दीन ओवैसी कहता है कि जब योगी मोदी चले जाएंगे तो तुम्हारा क्या होगा। नफरत ये होती है कि अकबरुद्दीन ओवैसी कहता है कि सिर्फ पंद्रह मिनट का समय दे दो, हम पुलिस हटा लो और
नहीं, नहीं, मेरे आपको नफरत की परिभाषा बताई,
वारिस अनफेयर,
सेना हटा लो, हम जो है हिंदुओं का सफाया कर देंगे।
उस पर केस हो चुका, वो अरेस्ट हो गए, बेल पे आ गए, बाइज्जत बरी हो गए, अब इनको कब जेलों में डाला जाएगा?
नफरत ये होती है कि आप लगा, अरे भाई तो केस तो उस पर भी हुआ, आप, आप बीच में क्यों बोल रहे हैं? ये बीच में क्यों बोल रहे हैं भाई?
सवाल ये संविधान के दायरे में रहकर कब सवाल?
क्यों धैर्य खो दे रहे हैं? क्यों धैर्य खो दे रहे हैं?
नहीं नहीं, मैं तो आपको करेक्ट कर रहा हूं, करेक्ट कर रहा हूं मैं आपको, सिर्फ आप जो बोल रहे हो उस बात को मैं करेक्ट कर रहा हूं कि अकबरुद्दीन ओवैसी साहब को अरेस्ट किया गया, 40 दिन जेल में रहे, बेल पे आए, 10 साल केस चला, बाइज्जत बरी हो गए।
क्या हो गया भाई? मैं तो सुन रहा था ना आपको। तमीज कहाँ गायब हो गई आपकी? तमीज की समीज कहाँ उतार दी आपने? तमीज की समीज कहाँ उतार दी आपने? क्या हो गया? क्यों उतार दिया तमीज की समीज?
इनको कब जेलों में डालोगे?
तमीज की समीज क्यों उतार दी आपने?
क्या संविधान कायदा कानून सिर्फ मुसलमानों के लिए, सारे कानून मुसलमानों पर लागू होंगे?
क्यों उतार दी? ये ये बदतमीजी है भाई, ये बदतमीजी है। इनका मैंने बुरका फाड़ा तो कैसे बिलबिला रहे देखिए आप, बिलबिलाहट देख लीजिए आप।
अरे अरे बदतमीजी पे हम आ गए तो तुम शरीफ होगा, फिर क्या होगा?
ये बिलबिलाहट बता रही है कि बिलबिलाहट, बिलबिलाहट, तू तड़ाकी भाषा मत बोल, बदतमीजी मत कर।
अभी तो तुम मेरी जुबान की आतिशबाजी का मुकाबला नहीं कर सकते शुक्ला जी।
आप अपने अपने तर्कों पे बात रखिए तो बेहतर है। इस तरह की भाषा का मैं बिल्कुल पक्षधर नहीं हूं। आप दोनों मेरे सम्मानित मेहमान हैं, वारिस पठान साहब और प्रेम शुक्ला जी, आप दोनों मेरे सम्मानित मेहमान हैं। किसी मेहमान के लिए इस तरह की अभद्रता के शब्द इस्तेमाल हो वो जायज बात नहीं है। मेरा निवेदन है आप अपने अपने शब्द वापस लीजिए और आगे से इस तरह के शब्दों का प्रयोग ना करें।
मैं आता हूं, मेरे साथ आनंद दुबे भी हैं, मेरे साथ प्रोफेसर रागी भी हैं, मैं आता हूं। प्रोफेसर रागी, तो क्या आपको लगता है कि पिछले एक हफ्ते में तीन बड़े लोगों के बयान, योगी आदित्यनाथ, प्रधानमंत्री मोदी, मोहन भागवत, ऐसा क्यों है? ये सहयोग है या फिर इट इज अ पॉलिटिकल प्रयोग?
देखिए, पॉलिटिकल प्रयोग नहीं है। यदि आप कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली पढ़ेंगे तो अंतिम भाषण में डॉक्टर अंबेडकर ने यह कहा था कि हमारे अंदर जयचंदों के कारण ही हम पराजित हुए हैं, और आज भी हिंदू समाज जो है वो यदि नरेंद्र मोदी की सरकार जो है 240 पर सिमट गई तो जयचंदों के कारण ही सिमट गई। जो लोग हमारे साथ हुआ करते थे, जो हिंदुत्व के खेमे के साथ खड़ा हुआ करते थे, वो जाकर के उन ताकतों के साथ खड़े हो गए जो इस देश में वोट जिहाद करते हैं। मुझे लगता है कि इस 2024 के इलेक्शन से पहले राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और भारतीय जनता पार्टी दोनों ने हिंदू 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 समाज की तरफ से मुस्लिम समाज की तरफ एक ढंग का हाथ आगे बढ़ाया था। मोहन भागवत जी ने डीएनए एक करने की बात की थी, कहा था हिंदू और मुस्लिम सौहार्द के तरह से हम जी सकते हैं, भाई भाई की तरफ से जी सकते हैं। नरेंद्र मोदी ने पॉलिसियों के तहत जो है वो बहुत ज़्यादा मुसलमानों को उससे बेनिफिट कराया। इसके अतिरिक्त जो तीन तलाक का मुद्दा था, मुस्लिम महिलाओं के अस्तित्व का और अस्मिता को बचाने की कोशिश की।
पर प्रधानमंत्री मोदी तो देश के प्रधानमंत्री है ना, तो वो, वो हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सभी को बेनिफिट देंगे, वो देश के प्रधानमंत्री हैं भाई।
दस सेकंड, दस सेकंड सर, दस सेकंड, दस सेकंड, मैंने मैंने इसीलिए कहा। और जो लोग कुछ भी उल्टा सीधा सुनिए सुनिए ना, अरे सोचिए ना, आपकी संकीर्ण सोच है, आपके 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 जैसे आपके जैसे पत्रकार लोगों की संकीर्ण सोच है जो हिंदुओं को हमेशा अपमानित करते रहते हैं अपने टेलीविजन पे।
ये तो संकीर्ण सोच आपकी हुई ना, ये तो छोटी सोच आपकी हुई। क्यों क्यों हिंदू हिंदुओं को क्या अपमानित करा?
अरे चुप रहिए अभी, अरे चुप रहिए, पहले पहले चुप रहिए, नहीं नहीं चुप रहिए आप, नहीं नहीं आप चुप रहिए, पहले पहले मुझे अपनी बात बोल लेने दीजिए, नहीं नहीं चुप रहिए, बोल लीजिए।
नहीं नहीं, मैं अपने कार्यक्रम में थोड़ी चुप रहूंगा, हिंदुओं को कैसे अपमानित करेगा? नहीं नहीं, ये तो बिल्कुल नहीं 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 एक सेकंड, नहीं नहीं, मैं, मैं बिल्कुल अपने कार्यक्रम में नहीं चुप रहूंगा।
अरे आप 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 अभी जो है वो Asaduddin Owaisi के यहाँ पर बैठे हुए प्रवक्ता है, उनको प्रवचन करने के लिए आपने समय दे दिया, और मैं जो बोलने जा रहा हूं, मैंने, अरे भाई मुझे
नहीं नहीं, आपको मैं बोलने का मौका दे रहा हूं। मैंने बोला, आपने बोला आप चुप बैठिए, मैं बोला कि ये क्या संकीर्ण सोच रही है, आप कह रहे हैं कि उसमें मुसलमानों को ज्यादा बेनिफिट मिल गया।
ये कोई संकीर्ण सोच नहीं है।
मुसलमानों, क्या क्या देश का प्रधानमंत्री हिंदू का प्रधानमंत्री है?
मैं मैं
वो तो मुसलमान का भी उतना ही प्रधानमंत्री है, सिख का भी उतना ही है, ईसाई का भी उतना ही है।
बहुत अच्छी बात है, सबका साथ सबका विश्वास प्रधानमंत्री जी ने कहा।
सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास।
बिल्कुल, क्या मुसलमानों का विश्वास हुआ?
जी
मुसलमानों ने तो वोट जिहाद कर दिया। आप देश के मुस्लिम बहुल इलाकों के आंकड़े को बूथ वाइज लेकर के निकाल करके आइए। इस देश का मुसलमान हमेशा हमेशा इस्लाम के नाम पर इस्लाम के लिए वोट करता है, और हिंदू समाज जातियों के लिए वोट करता है, जाति पर वोट करता है। और जैसे ही हिंदू समाज को इकट्ठा करने की बात होती है, ये सब बिलबिला करके बाहर के बजाय चूहे जो है वो बाहर आकर के निकल पड़ते हैं।
ठीक है, आपने वोट, आपने जी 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 जी
सुन लीजिए, नहीं मुझे अपनी बात का खत्म नहीं हुई मेरी बात। rahul gandhi विदेशी एजेंडा पे काम कर रहे हैं, विपक्ष विदेशी एजेंडा पर काम कर रहे हैं, मैं नहीं जानता, लेकिन विदेशी एजेंडा है यही है।
उद्धव ठाकरे, उद्धव ठाकरे भी,
मैं तो उद्धव ठाकरे को भी उसी खेमे में बात करता हूं जो व्यक्ति सत्ता के लिए अपने पिता की सारी विरासत को जयचंद की तरह फेंक दे, तितिर बितिर कर दे, उसे हम क्या समझेंगे?
क्योंकि वो bjp के साथ में है।
जो हिंदू हृदय सम्राट, जो हिंदू हृदय सम्राट का पुत्र जो है वो आज उन जयचंदों के साथ खड़ा हो जाए, उस खेमे में खड़ा हो जाए, तो फिर क्या कहा जाए?
ओके आनंद दुबे, ठीक है, ये बड़ा, ये बड़ा स्टेटमेंट है आपका, ये बड़ा स्टेटमेंट है।
नहीं नहीं, बड़ा स्टेटमेंट नहीं है, मैं कह रहा हूं हिंदुओं के बीच में भी अफजल खां के, अफजल खां के वारिसों के साथ उद्धव ठाकरे खड़े हो जाए तो हम क्या कहें?
Okay, you made your point,
आज जाकर के 10 सेकंड में अपनी बात, 10 सेकंड ही मैं खत्म करूंगा, 10।
पर वोट तो मिल रहा है ना उनको। वो मैं 20 सेकंड ले रहा हूं, पर उद्धव ठाकरे को वोट तो मिल रहा है ना, जीत तो गए चुनाव वो।
तो मैं तो यही कहा हूं, सत्ता के लिए हिंदू समाज के ही लोगों ने धर्म परिवर्तन किया था ना, अपनी बहन बेटियों को परिवर्तन करवाया था ना, सत्ता की लालच में ही करवाया था ना, या जबरन उनके साथ। इस्लाम ने यही करके तो किया, दो तरीकों से हुआ। आज जो है वोट के लिए कुछ लोग उनके मुसलमानों का हमको वोट ले जाए, यही तो कांग्रेस पार्टी ने किया और देश के साथ विश्वासघात में इसे मानता हूं।
जी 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 जी
यदि हिंदू संगठित हो, यदि हिंदू, अरे
जी, आप बोलो कि इस्लाम, इस्लाम ने नहीं करा, इस्लाम तो एक धर्म है, लेकिन ये जो कोई इस्लामिस्ट है उन्होंने उस तरह से करा, ये आप कह सकते हो।
भाई मैं तो, मैं तो शिया हो, सुन्नी हो, जितने फिरके हैं जो कहते थे कि बाट में बटे हुए हैं, सारे के सारे फिरके नरेंद्र मोदी चूंकि हिंदुत्व की पार्टी है इसीलिए उसके खिलाफ वोट किया, और जो पार्टी इस्लाम के साथ खड़ी होती है उसको उन्होंने वोट दिया।
एक सेकंड, एक सेकंड, बहत्तर फिरके, बहत्तर फिरके, ओके ओके
बस बात खत्म है।
ओके ओके, ऐसे तो फिर ओवैसी को जीतना चाहिए था, फिर वो सबसे ज्यादा खड़े होते, वो जीत के आते।
जवाब जवाब जवाब,
नहीं, इसलिए ओवैसी को नहीं दिया। मैं बहुत अच्छी बात आपने कहा,
अबे अमीश भाई जवाब जवाब
एक सेकंड, एक सेकंड,
ओवैसी को इसलिए नहीं वोट दिया क्योंकि उनको लगा कि ओवैसी सत्ता में नहीं आ सकता, ओवैसी से ज्यादा कांग्रेस पार्टी को होंगे। उन्होंने आपको देखा मुस्लिम पर्सनल लॉ
ठीक,
सुनो सुनो जवाब सुनो।
बोर्ड ने क्या कहा, ये मत देखो कि अपने लोग जीत करके आते हैं, अपने इस्लाम के लिए, दीन के लिए काम करने वाले, वो जो नरेंद्र मोदी गद्दी पर बैठा हुआ है ना, उसको हटाना है। और क्यों, क्यों हटाना है?
पानी पानी पीजिए। ठीक है, ठीक है, मेरे को आनंद दुबे के पास जाना पड़ेगा ना, क्योंकि आपने एक बड़ी स्टेटमेंट दी।
क्योंकि वो हिंदुत्व का पुरोधा है। बात बहुत सिंपल है।
आनंद दुबे, मोहन भागवत की स्टेटमेंट से आप एग्री करते हैं या डिसएग्री करते हैं? And then come to mister Ragi. First answer my question.
Amish भाई नमस्ते। योगी आदित्यनाथ जी का बयान था बटोगे तो कटोगे। मोदी साहब का बयान है देखो बटोगे तो बांटने वाले महफिल सजाएंगे। और आदरणीय मोहन भागवत साहब का बयान है कि हिंदू को एक हो जाना चाहिए, हिंदुओं को बंटना नहीं चाहिए, उनमें विभाजन नहीं होना चाहिए। ये तीनों ही बयानों को अगर आप देखेंगे तो ये जानबूझकर दिया गया बयान है, क्योंकि नीचे की जमीन खिसक गई है। अगर हिंदू इकट्ठा हो जाए, हिंदू इकट्ठा समझ लो हो गया, तो क्या केवल bjp को वोट करने के लिए हिंदू इकट्ठा होगा? bjp कौन है भाई?
सारे भारत के हिंदू मिलकर bjp को वोट करें तभी हिंदू इकट्ठा है।
तो आप मोहन भागवत की स्टेटमेंट से, दुबे जी
अगर वो सारे हिंदू अलग अलग पार्टियों को वोट करें तो हिंदू इकट्ठा नहीं है।
Dubey ji you do you agree with आप आप मोहन भागवत की स्टेटमेंट से एग्री करते हैं या उससे डिसएग्री करते हैं या उसको खारिज करते हैं?
एक मिनट अभिष भाई, एक मिनट, अरे दस सेकंड तो बोलने दीजिए। मैं क्या बोल रहा हूं, मैं आपसे क्या बोल रहा हूं कि मैं वही जब तक विश्लेषण नहीं करूंगा कैसे समझेंगे? मैं जो समझाना चाह रहा हूं, अगर मुझे दस पांच सेकंड नहीं बोलने देंगे पूरे डिबेट में, अगर पांच सेकंड बोल के आप चुप कराना चाहते हैं तो आपके हाथ में अधिकार है।
प्लीज प्लीज नहीं नहीं, आप प्लीज मेक your point.
मैं वही कह रहा हूं कि मोहन भागवत जी हो, मोदी साहब हो, योगी साहब हो, तीनों ही नेताओं का बयान ये दिखाता है कि हिंदू इकट्ठा होकर केवल bjp को वोट करो तभी हिंदू मजबूत है। ये कैसा विश्लेषण है भाई? अभी रागी साहब कह रहे हैं कि सत्ता की लालच के लिए हिंदुओं ने अपना चरित्र हनन कर दिया, धर्म परिवर्तन कर दिया। मतलब जो हिंदू
वो इतिहास को कोट कर रहे थे।
और तलवार दोनों मैंने जो ज़िक्र किया।
आपको वोट कर रहे हैं वो हिंदू हैं, और जो हिंदू महाविकास आघाड़ी को वोट कर रहे हैं, इंडिया गठबंधन को, वो हिंदू नहीं है। तो अयोध्या में कितने हिंदू हैं और कितने मुसलमान हैं? अयोध्या में हिंदू ज्यादा है कि मुसलमान ज्यादा है? आप चुनाव हार गए। नासिक में हिंदू ज्यादा है कि मुसलमान ज्यादा है? आप चुनाव हार गए। रामेश्वरम में हिंदू ज्यादा है कि मुसलमान ज्यादा है? आप चुनाव हार गए। रामटेक में हिंदू ज्यादा है मुसलमान ज्यादा है? आप चुनाव हार गए।
मैंने वही कहा सर, मैं तो वही उसी आप मेरी ही बात को पुष्ट कर रहे हैं कि मुसलमान
चित्रकूट में हिंदू ज्यादा है मुसलमान ज्यादा है? आप चुनाव हार गए। इसका मतलब यह
एक एक एक
इस्लाम के लिए
है
एक
वोट करता है, हिंदू जातियों के लिए वोट करता है, यही हमारा दुर्भाग्य है।
कि हिंदू समाज, सकल हिंदू समाज ने आपको नकार दिया, आपके साथ खड़ा नहीं है।
मैं यही तो कह रहा हूं, आप मेरी ही बात को, आप मेरी ही बात को सत्यापित कर रहे हैं।
रागी साहब, अपने दिमाग की नस को दुरुस्त करिए, आप विचलित हो
जो जिस पार्टी ने रामलला
एक एक एक
रहे हैं।
के
मैं
एक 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 करके,
रामलला के कार सेवकों के हत्या, हत्यारा है, उस पार्टी को लोगों ने वोट किया अयोध्या में, अयोध्या के आसपास।
वही आपसे कह रहा हूं कि आप ठेकेदार नहीं हैं, bjp हिंदुओं की ठेकेदार नहीं है।
मैं वही तो कह रहा हूं, जाति के नाम पर वोट किया।
इस देश में बहुत सारे लोग हैं जो सकल हिंदू समाज के लिए काम करना चाहते हैं और
मैं यही तो कह रहा हूं कि हिंदू समाज आज विखंडित है
एक सेकंड, मैं
करते हैं।
जाति के नाम पर।
जरा अपने अपने पॉइंट
ये आपका भ्रम है, ये आपका अफवाह है जिसको जनता ने तोड़ दिया। तो बरगलाने का काम बंद करिए।
आनंद दुबे पे, लेकिन Anand Dubey, let's talk about numbers.
Hindu समाज के लोग बहुत तादाद में हैं।
Anand Dubey, ये देखिए, ये डिबेट स्पेसिफिक एक विषय पर है, ये हिंदू मुसलमान पे नहीं है। Point number one. Point number two, let's talk about numbers. Devendra Fadnavis ने एक आरोप लगाया कोट एंड कोट कि वोट जिहाद हुआ और चौदह लोकसभा सीटों पर वोट जिहाद हुआ। हमने कुछ आंकड़े देखे जिन और कुछ सीटों के ऊपर आपको अकलियतों का वोट बड़ी तादाद में मिला, जिसकी वजह से आपको सीटें जीत के आए। क्या आपको लगता है, क्या आपको लगता नहीं है कि bjp जो बात कह रही है वो अपने वोट बैंक को कंसोलिडेट करने के लिए कह रही है? अब वक्फ जैसे इशू पर आप भी लोग भी तो साइलेंट है, आपको भी तो अपने वोट बैंक की चिंता है ना, आपको पता है कि आपको वहां से एक बड़ा वोट मिल रहा है और आपने तो बोला हम ग्रैंड हिंदू हैं, एक जिसमें वारिस पठान भी उस कार्यक्रम में थे, आपने बोला हम तो ग्रैंड ग्रैंड हिंदू हैं, तो आपको दोनों तरफ का वोट चाहिए और ये
मैड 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 हिंदू है।
Mad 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 Hindu, we are mad mad Hindu.
लाजमी है, लेकिन आपको दूसरी तरफ का वोट भी भर के मिला है, झोली भर के।
अमीश भाई, सबसे पहले तो महाराष्ट्र के मुसलमान भाई बहन महाराष्ट्र के मतदाता हैं, संवैधानिक लोकतांत्रिक प्रक्रिया में उनको अधिकार है, जो पार्टी उन्हें पसंद हो उसको वोट करेंगे, जो पार्टी पसंद नहीं है उसे वोट नहीं करेंगे।
बिल्कुल कोई डिनाई नहीं कर रहा
ये हो गई पहली बात। दूसरी बात, पूरे महाराष्ट्र में कौन सी ऐसी सीट है जो केवल मुसलमान ही जिता देंगे और हिंदू अगर वोट न करे तो कोई जीत जाए? जिस कैंडिडेट को पांच से छह लाख सात लाख वोट मिलते हैं वो क्या पूरे के पूरे केवल मुसलमानों के वोट होते हैं? इसका मतलब आप लोगों को गुमराह कर रहे हैं।
सर। धूले लोकसभा एक परफेक्ट एग्जांपल है जहां पांचों कॉन्स्टिट्यूएंसी में bjp जीत के आई, लेकिन आखिरी छठी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर वहां पर क्या हुआ आप भी जानते हैं, अठानवे हजार वोट पड़े।
हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सभी का वोट जब पड़ता है तब आप चुनाव जीतते हैं। अमीश भाई, कितने कितने वोट से, कितने कितने वोटों से, कितने कितने वोटों से? दो हजार, पांच हजार, दो हजार, पांच हजार से आप बढ़त बनाए हुए हैं,
नहीं,
अमी अमीश जी, मैं एक डेटा देना चाहता हूं,
इसको आप जीतना बोलते हैं?
एक एक डेटा आप देना चाहते हैं, लेकिन लेकिन
कागज पर जीत हार होती है, जब नतीजे आते हैं तो कोई पचास हजार से जीतता
एक डेटा देना चाहता हूं।
लेकिन वारिस पठान भी एक डेटा देना
है, कोई दस हजार से
नहीं नहीं,
चाहते हैं, प्रेम
जीतता है। आप
मैं एक
शुक्ला भी एक डेटा देना चाह रहे हैं।
जीत हार को कैसे
मैं एक
टेन सेकेंड, टेन सेकेंड, दस,
विश्लेषण कर सकते हैं भाई?
मैं मैं 10-20 सेकंड में खत्म कर दूंगा।
ये कैसा चुनाव और ये कैसा
देखिए
एक second.
चुनाव का रिजल्ट है कि आप कहेंगे कि नहीं भैया आप तो पांच जगह
Anand Dubey, Anand Dubey audio down, Anand Dubey you made your point.
आनंद
Okay,
हारे थे, एक जगह जीत गए, ये तो आप मतदाता।
अमीश जी, अमीश जी, देश के जितने भी मुस्लिम बहुल कॉन्स्टिट्यूएंसी हैं वहां पर भारतीय जनता पार्टी को जो जो बूथ वाइज यदि आप देखेंगे तो पांच वोट, दो वोट, तीन वोट, चार वोट, तीन वोट, दो वोट ऐसे दिया गया।
नहीं पर एक जगह तो सौ वोट भी मिले हैं,
एक मिनट सुन लीजिए, सुन लीजिए मेरे भाई, एक आध जगह अपवाद की बात, अपवाद को हम उसमें नहीं गिनते हैं। मेरा कहना है कि बिल्कुल उन्होंने सही कहा, आनंद जी ने कहा, हिंदू लोग जातियों के आधार पर विभक्त हुआ, मुस्लिम लोग अपने फिरकों के आधार पर विभक्त नहीं हुआ। बेनिफिट लिया सिस्टम से, इसके बावजूद भी नरेंद्र मोदी को वोट नहीं किया।
पर इसमें क्या कर सकते हैं सर, लोकतंत्र तो यही है ना
मेरा, मैंने, मैंने यही कहा ना, मैं यही कह रहा हूं, मुस्लिम इकट्ठा है इस्लाम के नाम पर, वो फिलिस्तीन तक उसका इस्लाम एक है।
जी।
भारत का हिंदू समाज जातियों में बटा हुआ है, इसीलिए हम दिन देखे। यही कारण था पाकिस्तान विभाजित हुआ था, यही कारण था कि हम अफगानिस्तान से खट खत्म हो गए, यही कारण था कि हमारे यहाँ बांग्लादेश से हम खत्म हो गए।
आप कहना क्या चाह रहे हैं, कहना क्या चाह रहे हैं आप?
मैं यही कहना चाहता हूं, हिंदू यदि संगठित नहीं होगा, जैसा परम पूजनीय मोहन भागवत जी ने कहा, तो बांग्लादेश जैसी हालत आज नहीं
ओके ओके, वारिस पठान कुछ कहना चाहिए? आनंद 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 दुबे, आनंद
ये भाजपाइयों
20 साल बाद इस देश में
दुबे, विवेक श्रीवास्तव, Anand Dubey,
के बस की बात नहीं है,
हिंदुओं को देखने को मिलेगी।
Anand Dubey have a strong point. Anand Dubey,
अरे मुझे बोलने दो।
भाजपाइयों के बस की बात नहीं है।
I I give you, I give you chance Waris Pathan. Anand Dubey,
Pakistan का विभाजन, पाकिस्तान का विभाजन आदरणीय इंदिरा गांधी जी ने किया था अपने दमखम में। इन भाजपाइयों के बस की बात नहीं है, आप लोग के बस की बात नहीं है।
अरे वो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के विभाजन की बात कर रहे हैं सर, पाकिस्तान के विभाजन की
आप लोग होते तो कभी पाकिस्तान के दो टुकड़े नहीं होते। धन्यवाद देना चाहिए भारत की पूर्व
अरे सर, मैंने
बात नहीं।
प्रधानमंत्री को।
पाकिस्तान के विभाजन के लिए नहीं कहा, मैंने कहा जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान का विभाजन हुआ, हिंदू कम गए, हिंदू कमजोर हुए, इसलिए हुआ। आज बांग्लादेश से हिंदुओं को पीट करके बाहर भगा रहा है, कौन भगा रहा है?
अब मतलब सियालकोट, लेकिन उनका जो पॉइंट, एक सेकंड, उनका पॉइंट है कि हिंदुस्तान पाकिस्तान का विभाजन तो एक अलग देश मांगा।
पश्चिम बंगाल के हिंदुओं को सीमावर्ती जिले से कौन भगाया?
एक सेकंड, ए,
आसाम के सीमावर्ती जिले से मुसलमानों ने भगाया, बांग्लादेश के सीमावर्ती विषय से मुसलमानों ने भगाया, बिहार के, बिहार का आज पूरी आबादी चेंज हो गई है, वो कौन किया?
ओके, आनंद दुबे, आनंद दुबे, आनंद दुबे, आनंद दुबे, एक सेकंड, एक सेकंड, ये ये ये, ये आप स्टूडियो में You are hijacking the debate. Okay, Anand Dubey, उनका कहना है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान का जो विभाजन हुआ वो धर्म के आधार पर हुआ और इट इज अ फैक्ट. 1947 से पहले जो विभाजन हुआ वो 1947 में जो विभाजन हुआ धर्म के आधार पर हुआ। एक छोटा सा एग्जांपल है, सियालकोट।
ठीक है, ठीक है, ठीक है,
सियालकोट के अंदर अधिकतर हिंदू थे, लेकिन वहां के हिंदुओं ने वोट नहीं डाले, इसलिए सियालकोट आज पाकिस्तान में चला गया। ये ये फैक्ट है, ये हिस्टोरिकल फैक्ट है। प्रश्न पॉइंट ये है कि क्या जो बात bjp कह रही है, आरएसएस कह रही है, उसमें क्या एक पॉलिटिकल गेम प्लान है?
ठीक है।
30 seconds, then I will go to Prem Shukla and Waris Pathan.
Haryana चुनाव के रुझान, जम्मू कश्मीर के रुझान और महाराष्ट्र और झारखंड में होने वाले चुनाव के परिणाम इनको पता चल चुके हैं। ये बेचैन है, विचलित है, नीचे की जमीन खिसक गई है।
Okay
इनको पता चल चुका है कि सकल हिंदू समाज हमसे दूर हो गया है, हमारी कुनीतियों की वजह से, हमारे काम करने के तरीकों की वजह से। 2014 में यही मोदी साहब जब चुनाव में आए थे तो कहते थे मैं ओबीसी समाज से हूं, पिछड़ा समाज से हूं। तब क्यों नहीं कहा आपकी मैं हिंदू समाज से हूं, मैं एक हिंदू नेता हूं, मुझे मतदान करिए।
जी,
जहां चुनावी हिंदू बनना है वहां हिंदू बन जाओगे, जहां पिछड़ा बनना है वहां चालाकी से पिछड़ा बन जाओगे। जनता ने पकड़ लिया, जनता ने बोला इनको पकड़ लो, ये लोग झूठे हैं, ये लोग जुमलाबाजी करते हैं, और जनता आपको नकार रही है।
जनता ने पकड़ लिया।
जब जनता आपको नकार रही है तो जानबूझकर इमोशनल इमोशनल एक कार्ड खेलने आए हो।
ओके ओके प्रेम शुक्ला, जनता ने पकड़ लिया, आपको जकड़ लिया। और हरियाणा में जो संभावित हार है और एक बड़ी हार भारतीय जनता पार्टी की दिखाई दे रही है जो exit poll के अंदर, और विपक्ष भी इसको कह रहा है, उस संभावित हार के चलते महाराष्ट्र में जो दिक्कतें हैं bjp और bjp और उसके घटक दलों के बीच में, उन दिक्कतों के चलते ये पॉलिटिकल गेम प्लान है आपका। दिस सूट्स यू. नहीं तो आप भी ओबीसी मंत्रियों की लिस्ट, दलित मंत्रियों की लिस्ट, दलित राष्ट्रपति सब गिनवाते हैं आप भी। आपने कौन सा छोड़ा? और जबकि फैक्ट यह है कि ओबीसी ओबीसी लीडरशिप खड़ी करने में भारतीय जनता पार्टी का बहुत बड़ा हाथ है।
अमीश जी, मैं अत्यंत
याद करिए उमा भारती, याद करिए कल्याण सिंह, इन सबको bjp ने खड़ा करा। लेकिन 2014 के बाद आपने ओबीसी, दलित भर भर के गिनाया, तो इस आग में तो घी आपने भी डाला है उतना ही। सही तो कह रहे हैं आनंद दुबे।
अमीश जी, अमीश जी, मैं अत्यंत विनम्रतापूर्वक, पहले आपने पहली जो सत्र में डिबेट में था, आपने मेरे एक शब्द पर आपत्ति की और कहा कि मैं गलत शब्द का प्रयोग कर रहा हूं। कोठा शब्द पर संभवतः आपको आपत्ति थी। कोठा शब्द का डिक्शनरी अर्थ है भंडार, बारजा, अटारी, अट्टालिका, कोष्ठ, उदर, अन्न भंडार, पेट, चार दीवारी। क्या गलत है भाई साहब? और उर्दू में रेखता को मैं कोट कर रहा हूं, वो घर और मकान के लिए कह रहा है।
नहीं
तो अगर किसी को मकान की पैदाइश कह दूं वो पेट की पैदाइश कह दूं तो गाली है ये।
नहीं पर, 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 देखिए आपने भी किस संदर्भ में बोला था? मेरा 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 देखिए प्रेम शुक्ला आप मेरे सम्मानित मेहमान हैं, मेरा निवेदन है कि सम्मानजनक भाषा में हम डिबेट करें।
मैं मैं हिंदी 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 और उर्दू दोनों को मैंने आपको कोट कर दिया। नहीं, कृपा करके मुझे बता दीजिए मैंने क्या गाली दी। वो मुझे तू तड़ाक कर रहे थे।
वारिस पठान भी सम्मान सम्मानित है, आप भी सम्मानित है।
मैं सम्मानजनक की भाषा बता रहा हूं भाई साहब, मैं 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 dictionary quote कर रहा हूं।
नहीं, you made your point, अब अब आप मेरे पॉइंट का आंसर कर दीजिए।
मैं अगर मेरा कोई गलत का शब्द कहा हो तो मैं वापस ले लूंगा। नहीं, कृपा करके देखिए किससे क्या होता है, दर्शकों को जाता है कि मैं अपशब्दों का प्रयोग कर रहा हूं। मैं हिंदी का जानकार हूं, मैं कभी किसी के लिए अपशब्दों का प्रयोग नहीं करता। उनके तू तड़ाक पर मैंने आपत्ति की, आपत्ति करना मेरा अपराध है।
नहीं, किसी की पैदाइश पे आप आप आपत्ति करिए, वो आपका अधिकार है, लेकिन किसी की पैदाइश पे जाने का अधिकार नहीं है।
हाँ तो मैं उधर की पैदाइश गलत है, मैंने वो उनको क्या कह दूं, मैं वो वो मुझे तू तड़ाक करे, मैं उधर की पैदाइश कहना गलत है।
छोड़िए, नहीं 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 नहीं, वो तू तड़ाक करें, वो तू तड़ाक करें तो उनको मैंने, उनको भी उनको भी मैंने रोका, उनको भी मैंने बोला, लेकिन किसी को क्या, कोई कौन किसकी पैदाइश है उस पर हमें जाने की आवश्यकता नहीं है, ये हमारे विषय का भी
वो कह दूं वो भूमिपुत्र है, वो वो जमीन से पैदा हुए हैं। नहीं, उनको आपने कुछ नहीं कहा। और आप मैं मैंने बिल्कुल उनकी मैंने कोई गलत
मैंने मैंने भी
बात नहीं।
कहा क्या?
रिवर्ट किया ना, मैंने भी तो वही बोला, तुम कमाटीपुरे की कोठे की पैदाइश, मैंने भी तो वही बोला, मैंने क्या गलत बोला?
क्या गलत कहा मुझे बताइए ना, क्या गलत कहा? मैं रेख्ता और हिंदी,
तुमने
देखिए
मैं दोनों
मेरे को बोला, मैंने उसको बोला तुम
फिर आप भी वारिस पठान ये बोल
उर्दू डिक्शनरी
कमाटीपुरे की पैदाइश
रहे हैं।
और हिंदी डिक्शनरी कोट कर रहा हूं।
कोठे की, उस क्या गलत बोला?
देखिए कौन सब सबके सबके माँ बाप का माता पिता का सम्मान है
मैं मैं हिंदी डिक्शनरी और उर्दू डिक्शनरी दोनों कोट कर रहा हूं।
कि विषय नहीं है। अच्छा, मेरे सवाल का जवाब, मेरे सवाल का जवाब, मेरे सवाल का जवाब।
मैं हिंदी डिक्शनरी उर्दू डिक्शनरी दोनों कोट कर रहा हूं, वो मुझे गाली दे रहे हैं। अब दूसरी, अब नहीं, इसलिए कृपा करके जो है मैंने कोई गलत शब्द का प्रयोग नहीं किया, यह स्पष्ट होना चैनल पर आवश्यक है, नहीं तो दर्शकों में यह संदेश जाएगा कि मैं गलत शब्दों का प्रयोग कर रहा हूं, जो
मैं भी उर्दू डिक्शनरी से बोल रहा हूँ, तो क्या गलत बोल रहा हूँ?
प्रेम शुक्ला, आप मेरे प्रश्न का जवाब भी दे दीजिए।
कि मैंने बिल्कुल नहीं किया है।
प्रेम शुक्ला जी मेरे प्रश्न का जवाब दे दीजिए।
दूसरी बात, हाँ दूसरी दूसरी बात, अब अब दूसरी बात हम अंत्योदय के विचार में रखते हैं। अब अगर पिछड़ी जाति के, अनुसूचित जाति के व्यक्ति का जो है इस देश में जब हम कल्याणकारी राज्य की संकल्पना करते हैं तो कल्याणकारी राज्य में जो नीचे के पायदान पर महात्मा गांधी क्या चाहते थे, राम राज क्या है, संवैधानिक लोकतंत्र क्या है, कि अंतिम पायदान पर खड़े व्यक्ति को सत्ता में भागीदारी देना। तो हम बताते तो गलत करते हैं, हम तो जोड़ने की बात कर रहे हैं, ये तोड़ने की बात कर रहे हैं। आप भाई, हमने कभी कहा कि मुसलमानों को तोड़ दो, शेख को, चुड़िहार को, मणिहार को, कसाई को, हलाल खोर को, इनके 118 जातियां हैं, उन 118 जातियों को तोड़ने की हमने कभी बात की?
ओके, आनंद आनंद दुबे, आनंद दुबे, आनंद दुबे, आनंद दुबे, आनंद दुबे,
अरे भाई मेरे को तो बोलने
हमने कभी बात नहीं की।
अगर मोदी साहब की
दो ना अमीश भाई,
और कृपा करके दुबे जी,
इच्छा है कि इस देश के
टाइम होता जा रहा है, बोलने दो
दुबे जी कृपा करके
अंतिम पायदान
मेरे को।
मुझे बताइए,
पे खड़े व्यक्ति को मुख्य धारा में लाना है, तो क्या भारत का मुसलमान, भारत का ईसाई, भारत का सिख अंतिम पायदान पर नहीं खड़ा है? उसको नहीं लाना है? ये आपकी सोच है? सबका साथ सबका विकास केवल
किसने
प्रेम शुक्ला, प्रेम शुक्ला,
जुमलेबाजी है?
कहा ये सब?
प्रेम शुक्ला, ten second, ten second, Prem Shukla.
सकल हिंदू समाज का भला आप करना चाहते हो तो पूरे देश का विकास करना होगा, क्योंकि हिंदू सहिष्णु है, हिंदू वसुधैव कुटुंबकम की बात करता है, हिंदू ही एक ऐसा जात है, हिंदू एक ऐसा धर्म है जो सबको अपने हृदय में
हम तो बारंबार कहते हैं सबका साथ सबका विकास, हम तो बारंबार सबका साथ सबका विकास की बात करते हैं, लेकिन उद्धव ठाकरे कहते थे, उद्धव ठाकरे कहते थे कि हिरवा शक्ति को हटाओ,
Okay, आनंद,
स्थान देता है, जो उदार
ये तो हमने कभी
आनंद, आनंद,
है, जो करुणा का
कहा ही नहीं।
शांत।
सागर है।
श्री श्रीमान श्रीमान आनंद दुबे, ये 2019 तक उद्धव ठाकरे कहते थे ये हिरवा को
आपकी तरह बहुरूपिया नहीं है, आपकी तरह रूप नहीं बदलता, आपकी तरह कथनी करनी में अंतर नहीं रखता, आपके
अरे
हटाओ,
चांद चेहरे को देश
आनंद दुबे सुन
मस्जिद से भोंगा
पहचान चुका है,
लीजिए, उद्धव ठाकरे का बयान बता रहे हैं
हटाओ, बात
राज्य पहचान चुका है।
वो।
आपको जब पता चल गया कि
उद्धव ठाकरे का
ओके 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 ओके,
महाराष्ट्र का
बयान बता रहा हूं और सौ पांच पांच छह इंटरव्यू मैंने खुद किए हैं और उसमें उन्होंने कहा है,
मैं मैं क्विकली वारिस वारिस पठान, क्या उद्धव ठाकरे की राजनीति बदली है? वारिस पठान, क्या उद्धव ठाकरे की राजनीति बदली है? Waris Pathan, 20 second, all audio down, Waris Pathan on screen.
उद्धव ठाकरे ने कहा, पूछ लीजिए वारिस पठान।
ठीक है, मैं दोनों चीज का जवाब देता हूं। मैं आपकी बात का जवाब दे रहा हूं। पहले अभी यहाँ पे आरएसएस के जो प्रवक्ता बैठे आपके स्टूडियो में, उन्होंने क्या कहा, वोट जिहाद की बात की।
देखो, मैंने आरएसएस का प्रवक्ता नहीं, पहले उनको काउंटर कर दीजिए।
अब ये वोट जिहाद क्या है मालूम है अमित भाई? इनके हिसाब से अगर जो मुसलमानों ने bjp को वोट नहीं दिया वो एंटी नेशनल हो गई ये वोट। हमारे कितने दलित भाइयों ने इनको वोट नहीं दिया, वो कौन सा जिहाद बोलेंगे, उनको आप क्या नाम देंगे?
नहीं नहीं, मैंने एंटी नेशनल नहीं कहा, वोट जिहाद बोला है।
bjp को पिछले लोकसभा में पचास फीसद से ज्यादा लोगों ने वोट नहीं दिया, क्या उनको भी सारी स्कीम नहीं लेना चाहिए?
मैंने वोट जिहाद बोला है, एंटी नेशनल नहीं बोला है।
क्या उनको भी स्कीम नहीं लेना? देखो खामोश बिठाओ इनको, ऐसे अच्छी बात नहीं है, ये अच्छी बात नहीं है।
नहीं नहीं, मैंने गलत
जब मैं बोल
एक सेकंड, एक
कोट मत
रहा हूँ बीच में बोलना
सेकंड,
कीजिए, मैंने वोट
मतलब क्या है कि
प्रोफेसर रागी वो आपके बीच
जिहाद बोला है,
तुम ही बोलने बैठेगा,
में नहीं बोले,
एंटी
स्टूडियो में बैठा तो तुम ही
प्रोफेसर
नेशनल नहीं बोला है।
बोलेंगे। तो नहीं,
रागी वारिस पठान आपके बीच में नहीं बोले।
नहीं नहीं नहीं, एंटी नेशनल मैंने नहीं बोला है, वोट जिहाद बोला है।
वोट जिहाद आपने इस्तेमाल किया ना, वोट जिहाद क्या है? वोट जिहाद क्या है?
इस्लाम के नाम पर वोट करने की बात मैंने कही है,
ये फडणवीस जी जो महाराष्ट्र के उप
अब आप शांत होइए।
मैंने एंटी नेशनल नहीं बोला है।
मुख्यमंत्री है, होम मिनिस्टर है, उन्होंने ये कहा वोट जिहाद की बात, उनको शोभा नहीं देता, संविधान की शपथ लेके बैठे हैं वो।
ओके प्रोफेसर रागी प्लीज,
इस तरह की, यानी जो bjp को वोट नहीं दिया एंटी नेशनल हो गया, जो bjp की स्कीम लिया तो नहीं लिया। अरे भाई टैक्स पेयर के पैसे से स्कीम दे रहे, कोई मोदी का एहसान कर रहे क्या हमको स्कीम दे रहे? तो, तो जो पचास फीसद लोगों ने मोदी को वोट नहीं दिया, bjp को वोट नहीं दिया, उसको स्कीम का लाभ लेना छोड़ देना चाहिए।
अरे एहसान मंद मानो मोदी का, एहसान मंद ही मानो, क्योंकि कांग्रेस पार्टी ने जानवरों की जिंदगी दे रखी थी।
आपके हिसाब से सब एंटी नेशनल हो गए। हाँ सब, अरे उसमें हमारे हिंदू भाई हैं जिन्होंने वोट नहीं दिया आपको, उनको भी स्कीम का लाभ नहीं लेना चाहिए।
सच्चर कमेटी के रिपोर्ट पढ़ लो। क्यों फिर रोते हो कि सच्चर कमेटी में मुसलमानों का नहीं हुआ?
फिर तो दलित भाइयों को लाभ लेना चाहिए। खाली आप और मोदी दो ही मिलकर स्कीम का लाभ लेंगे क्या?
जानवरों की जिंदगी दे रखी थी कांग्रेस पार्टी ने।
अरे स्कीम का लाभ लो, पहला पहला जवाब दो पब्लिक को डेवलपमेंट पे, पहले जवाब दो आपने क्या किया है, आपने आपने कितने एम्प्लॉयमेंट दे दिए लोगों को?
तिरपन साल तक कांग्रेस पार्टी ने राज किया, वोट के लिए राज किया। क्या बना करके रखा? पंचर बनाने वाला, सब्जी बेचने वाला, चिरकुट की तरह काम करने वाला, पढ़ाई लिखाई कहां तक किया?
क्या? अरे पंक्चर तुम बना रहे हो, पंक्चर तुम बना रहे हो ना, पंक्चर तो तुम बनाने में एक्सपर्ट है।
मदरसे छाप के अलावा और कहां से?
क्या भेज दिया आपने नफरती चिंटुओं को?
हायर एजुकेशन में तुम्हारा
जा
एक
प्रतिनिधित्व कहां गया?
बेटा
सेकंड, शांत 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 शांत
अरे
मुसलमानों को गाली दे,
शांत।
कांग्रेस को बोलो ना, कांग्रेस को कोसते, नरेंद्र मोदी को कोस रहे हो।
आरएसएस के प्रचारक बन के बैठ गए टीवी पे आके, राजनीतिक विश्लेषक नीचे लिखते हो, जहन में गंदगी भरी हुई है, जहन में नफरत भरी हुई है, राजनीतिक विश्लेषक।
अरे हमारी जान में नहीं गंदगी भरी हुई है।
अरे बोलो ना आके टीवी के ऊपर के मैं आरएसएस का प्रवक्ता हूं, बोलो आप आके।
जो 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 जिनको कहते हैं अनपढ़, जो अनपढ़ है उनको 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 गाजा की तस्वीर दिखाई दे देती है।
विवेक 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 श्रीवास्तव, एक सेकंड, देखिए देखिए, एक सेकंड, एक सेकंड, प्रोफेसर आगे आपको रोकना पड़ेगा। विवेक, मेरा बड़ा सीधा सा सवाल है, ये अब जो हो रहा है क्या ये एक्शन का रिएक्शन है?
जी
क्योंकि आप लोगों ने भी तो बीज बोए, आपने बोला कि आरक्षण समाप्त करने वाले हैं, आपने बोला संविधान बदलने वाले हैं, कुछ नहीं था, फ्रॉड बातें थी, ये झूठी बातें थी सब।
नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है।
एक्शन का रिएक्शन है, वो भी राजनीतिक दल है, करेगा।
अगर आप संघ की, संघ की आइडियोलॉजी, संघ की आइड नहीं सुनिए, संघ की जो आइडियोलॉजी है वो Hindu supremacy via Brahmanical supremacy की है। कास्ट डिस्क्रिमिनेशन संघ के अंदर है। इन्होंने पार्टीशन की बात की थी संगीत रागी ने हिंदुस्तान के, उसके अंदर हिंदूवादी ताकतों का, हिंदू महासभा का बड़ा हाथ था। गांधी के असैसिनेशन में 1948 में नाथूराम गोडसे का हाथ था।
और ठीक है ना, नाथुराम गोडसे का हाथ था गांधी के असैसिनेशन में, लेकिन नाथुराम नाथुराम गोडसे ने जब करा उसके बाद चितपावन ब्राह्मणों के साथ महाराष्ट्र में क्या हुआ?
आरएसएस ने उनको डिसोन किया, उनके भाई कहते रह गए कि हम तो पले बड़े आरएसएस के साथ। यह है इस मुल्क की सच्चाई।
ये क्यों नहीं ऑन रिकॉर्ड? चितपावन ब्राह्मणों के साथ क्या हुआ?
नहीं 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 नहीं, ये देखिए आरएसएस ने
ये कौन सी ब्राह्मणी सुपर सुपरमेसी थी जो किताबों में नहीं आया, अखबारों में नहीं आया, उसको दबाया गया?
चितपावन ब्राह्मणों के साथ महाराष्ट्र में क्या हुआ?
नहीं नहीं नहीं, ये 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 नैरेटिव गलत है।
खींच खींच के मारे गए, खींच
कितने चितपावन ब्राह्मणों को
इस मुल्क के अंदर,
खींच के मारे गए जी।
मारा गया?
ये
इस मुल्क के अंदर
कितने चितपावन ब्राह्मण?
सत्य है और सत्य के आधार पर तथ्य है ये।
सदियों से ब्राह्मणिकल सुप्रीमेसी रही है।
टक्कर में रुकना होगा एक अंतराल के लिए, लेकिन ब्रेक के उस पार एक ब्रेकिंग स्टोरी, एक बड़ी खबर आपका इंतजार कर रही है। वेलकम बैक व्यूअर्स, आप देख रहे हैं CNBC Awaaz पे टक्कर का मंडे एडिशन, सोमवार एडिशन। वक्त है सत्य और तथ्य का। भारतीय राजनीति के इतिहास में हमने नेहरू से लेकर सरदार वल्लभ भाई पटेल तक और इंदिरा गांधी से लेकर अटल बिहारी वाजपेयी तक अनेकों बड़े नेताओं को देखा, लेकिन देश आज एक ऐसे नेता को देख रहा है जिसने बीते 23 साल में जो काम हाथ में लिया उस पर उनका फोकस अटल रहा, और यह बात मैं निजी तौर पर जानता हूं। नरेंद्र दामोदर दास मोदी ये वो नाम है जिन्होंने 7 अक्टूबर 2001 को पहली बार गुजरात की कमान संभाली और 2014 में देश के प्रधानमंत्री बनने तक वो गुजरात के मुख्यमंत्री रहे। इस दौरान उन्होंने चुनाव में हराने की तमाम उन्हें चुनाव में हराने की तमाम कोशिशें विफल साबित हुई। आरोप लगते रहे कि तब की केंद्र सरकार, कांग्रेस सरकार ने नरेंद्र मोदी को कई फर्जी मुद्दों पर फंसाने का पुरजोर प्रयास किया, लेकिन नरेंद्र मोदी ने उन चुनौतियों का डटकर सामना किया व्यूअर्स। और शायद यही वजह है कि 2014 में पहली बार जब प्रधानमंत्री की कुर्सी नरेंद्र मोदी ने संभाली, तब से अब तक वो लगातार तीसरी बार अकेले सब पर भारी पड़ते हुए दिख ही रहे हैं। लेकिन नरेंद्र मोदी होने के मायने क्या है? नरेंद्र मोदी का जीवन सिखाता है कि पल भर में कुछ हासिल नहीं होता, कुछ पाने के लिए कड़ी मशक्कत, साधना की आवश्यकता होती है। साल 2022 में मोदी एट 20 किताब का विमोचन करते हुए देश के गृह मंत्री अमित शाह ने नरेंद्र मोदी के बारे में कहा था कि उन्हें समझना है तो उनके शुरुआती 30 साल को जानना जरूरी है। ये वही साल थे जब वो एक छोटे से कार्यकर्ता से कामयाब राजनीतिज्ञ तक बने। कभी पंचायत के सदस्य नहीं रहे नरेंद्र मोदी, फिर भी देश के सबसे लोकप्रिय नेता बन गए। अब 23 साल पूरे होने पर गृह मंत्री अमित शाह ने कहा है कि 23 वर्ष की साधना मोदी जी की अद्वितीय समर्पण का एक बड़ा प्रतीक है। मेरे लिए सौभाग्य की बात है कि मैं मोदी जी की इस यात्रा का साक्षी रहा हूं। 2001 भुज में आए भूकंप के बाद शायद किसी ने सोचा होगा कि गुजरात रिकॉर्ड टाइम में फिर अपने पैरों पर खड़ा हो जाएगा व्यूअर्स, लेकिन मोदी ने ऐसा कर दिखाया। यह पहला एग्जाम्पल था। क्या किसी ने सोचा होगा कि आजादी के बाद एक ऐसी सरकार आएगी जो देश में तिरपन करोड़ गरीबों के बैंक खाते में खुलवाएगी? और यह भी नरेंद्र मोदी का ही विजन है। उन्होंने चीन जैसे मैन्युफैक्चरिंग जायंट के सामने मेक इन इंडिया का सिर्फ नारा नहीं दिखाया, बल्कि ऐसा करके भी दिखाया बीते 10 साल में। इतना ही नहीं, चांद के अनटच स्पॉट पर भारत पहुंचा, डिजिटल पेमेंट्स में भारत दुनिया में सबसे आगे निकल गया। और यह तब सब संभव हुआ जब संसद में rahul gandhi ने मेक इन इंडिया का मजाक उड़ाया था।
पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम ने भारत की संसद में ही कहा था कि भारतीयों को ठीक से फोन चलाना तो आता नहीं है, ये डिजिटल इंटरनेट पेमेंट करेंगे कैसे? ये सब सत्य है। कोरोना काल में जब पूरी दुनिया रेंग रही थी तब भारत ने ना सिर्फ पहली बार मास्क, वेंटिलेटर और पीपीटी किट बनाए, बल्कि दुनिया भर के एक्सपर्ट्स भी, आप मोदी को पसंद करें या ना करें, लेकिन उनके विजन और मेहनत को नजरअंदाज नहीं कर सकते। नरेंद्र मोदी वो सपने देखते हैं जिन्हें सियासत में इसकी क्या जरूरत है और क्या फर्क पड़ता है वाली सोच से हैंडल किया जाता है। मोदी ने बीते 10 साल में ऐसा ना जाने, ऐसे ना जाने कितने टास्क सक्सेसफुल किए हैं जो असंभव थे। धारा 370, प्रभु राम का मंदिर, ट्रिपल तलाक, जो शायद इस देश में करना असंभव था, लेकिन मोदी ने उन सबको अपनी कार्यप्रणाली से संभव कर दिया। और देश के युवाओं को अगर मोदी से कुछ सीखना चाहिए तो सीखना चाहिए धैर्य और सीखना चाहिए कमिटमेंट, जो बहुत इंपॉर्टेंट है आजकल। तो फिलहाल टक्कर के मंडे एडिशन में, सोमवार एडिशन में इतना ही। आज का कार्यक्रम आपने देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, गुड नाइट।